मावल सिनेमेटिक यूनिवर्स को आज भला कौन नहीं जानता इनके सूपर हीरोज के पीछे लोग पागलों की तरह दिवाने हो चुके हैं और इनी सूपर हीरोज में से आज के जाने माने और फेमस सूपर हीरो कैप्टन अमेरिका यानि कि क्रिस इवन्स ने एक्टिंग की ऐसी चाप छोड़ी है कि आज उनके करोडों फैंस हैं वैसे तो क्रिस ने फैंटास्टिक फोर में हुमन टॉच सूपर हीरो का किरदार निभा चुके हैं लेकिन उनको असली पैचान उनके निभाय गए किरदार कैप्टन अमेरिका से मिली रिसेंटली रिलीज हुई अविंजर्स इंफिनिटी वार में उन्हों ने साबित कर दिया कि वह लोगों के पसंदिदा क्यों है लेकिन दोस्तों शायद ही आपको पता हो क्रिस इवन्स ने शुरुआत में कैप्टन अमेरिका के रोल के लिए मना कर दिया था बाद में उन्हें किसने किन्वेंस किया और साथ ही यह भी जानेंगे कि उनकी बॉडी में इतने सारे टैटू क्यों है तो चलिए दोस्तों आज हम जानते हैं कैप्टन अमेरिका यानि कि क्रिस इवन्स की पूरी लाइफ स्टोरी किस तरह से मॉडलिंग से शुरुआत करने वाले क्रिस लोगों के फेवरिट सूपर हीरो है तो चलिए दोस्तों आज हम जानते हैं Captain America यानि कि Chris Evans की Life Story किस तरह से उन्होंने modeling से शुरुआत की और आज वो favorite superhero कैसे बने तो दोस्तों इस कहाने की शुरुआत होती है 13 जून 1981 से जब United State के Boston में Christopher Robert Evans का जन्म हुआ उनके पिता का नाम G. Robert Evans 3 था और उनकी मा का नाम Lisa Evans और साथ ही उनकी family में दो बहने और एक भाई भी हैं जिनमें बहनों का नाम Carly और Sana है और भाई का नाम Scoot है और उनकी परवरी शटबैरी में हुई Chris ने अपनी पढ़ाई Lynn Clown Subbury Regional High School से की है और उसी दरान वे स्कूल के शो में हिस्सा लिया करते थे और तभी उन्होंने One Flow Over The Cook's Nest नाम की मूवी देखी और इस मूवी से वे बहुत इंस्पायर हुए फिर बाद में उन्होंने The Winter Tale नाम की एक प्ले में काम किया जिससे उन्हें काफी सरहना मिली और यहीं से उन्होंने एक्टर बनने का फैसला किया अपने सपनों को पूरा करने के लिए Theater and Film Institute जोइंग किया और यहां से acting skill सीखने के बाद क्रिश पहली बार 1997 में Biodiversity Wild About Life की एक वीडियो की लेकिन यह उतनी काम्याब नहीं हो पाई हाला कि यहां से आगे का रास्ता तैकरनक क्रिश इवन्स के लिए इतना आसान नहीं था क्योंकि वे पहले ही बहुत सारे auditions में reject हो चुके थे और इस कटिन समय में उनकी आशा की किरन बन के आये उनके दोस जो कि क्रिश को हमेशा से ही encourage करते रहे और फिर उनका असल करियर सुरू हुआ एक model के तौर पर जब उन्होंने एक game बनाने वाली company haspaws में modeling के शुरुआत की और फिर साल 2000 में उन्हें एक टीवी शो दफ़गी ट्यूप में उन्हें एक छोटा सा रोल मिल गया और इसी साल उन्होंने opposite sex नाम के एक television show भी किया और उनकी दमदार acting को देखते हुए साल 2000 में ही Chris ने छोटी विजट की दो फिल्मे Cherry Falls और The Newcomers में काम किया लेकिन Chris Evans को बतौर lead role offer हुआ 2004 की movie The Perfect Score में और फिर बाद में people of London movie से लोग उन्हें बतौर actor के तोर पहचानने लगे 2005 उनके जीवन का सबसे बहुत अप्रूर साल बन गया जब उन्हें fantastic four में human torch के किरदार के लिए चुना गया इस किरदार को लोगों ने बहुत ज्यादा पसंद किया और उनका नाम बड़े stars के नामों के साथ जोड़ा जाने लगा 2007 ने fantastic four के skill fantastic four rise of the silver surfer का दोबारा से human torch के किरदार में नजर आये और यह film भी super hit रही उनकी इस performance को देखते हुए marble franchise ने उन्हें Captain America the first avenger के रूल के लिए offer किया लेकिन शुरुआत में उन्होंने इस रूल के लिए मना कर दिया क्योंकि वह डर रहे थे यह लोगों को पसंद नहीं आएगा इसके बाद उन्होंने Robert Downey Jr. यानी की Iron Man ने उन्हें convince किया उनका सूपर हीरो का करदार यानी Captain America लोगों के दिलों को चूग गया और यह film भी box office पर बहुत बड़ी hit साबित हुई और फिर Chris Evans को लोगों के फेविट सूपर स्टार बन गये 2012 में Chris Davenger मूवी में एक बार फिर से Captain America करदार में नजर आए और इस फिल्म ने box office के कई record तोड़ डाले 2012 में release होने वाली है सबसे बड़ी movie बन गई आगे भी Chris Evans ने Captain America, The Winter Soldier, Captain America Civil War और Avengers Age of Ultron में भी नजर आ चुके हैं और हाल ही में release हुई Avenger Infinity War में नेजर आये और उन्होंने एक बार फिर से अपने Captain America के करदार से लोगों का दिल छू लिया और साबित कर दिया कि वह लोगों के पसंदिदा क्यों हैं और यह movie अब तक box office के धेर सारे record तोड़ चुकी है और 3 billion से भी जादे की कमाई कर सुकी है उन्होंने एक interview में कहा था कि वह tattoo को इसलिए अपनी body पर बनवाते हैं क्योंकि वह हर tattoo किसी ने किसी कहानी से जुड़ा हुआ है इसलिए वह अपनी body पर tattoo बनवाते हैं तो दोस्तों यह थी हमारे प्यारे super hero captain America की कहानी उमीद है कि आपको पसंद आई होगी प्लीज comment में बताएं आपको captain America कैसे लगते हैं आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद